फ्रेंड्स, स्वागत हमारे YouTube channel knowledge FataFat में। मेरा नाम है विशाल प्रजापति। तो फाइनली कल वीडियो नहीं आई थी कोई भी, तो आज यूपी scholarship को लेकर तीन से चार टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे कि करेक्शन वालों का पैसा कब आएगा और जो करेक्शन नहीं किए हैं, मतलब जिनका वेरीफाइड है उनका पैसा कब आएगा, और 10 तारीख के बाद किसी का स्टेटस वेरीफाइड नहीं होगा। जी हाँ गाइस, सारी चीजों पर बात करेंगे। बहुत सारे आप लोगों के मैसेज आ रहे थे इन सभी टॉपिक पर, तो मैंने सोचा एक वीडियो बना के आपको बता दिया जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लोगों के बहुत सारे मैसेज आ रहे थे कि करेक्शन वालों का कब आएगा, बिना करेक्शन वालों का कब आएगा, तो उन्हीं सब चीजों के बारे में आपको मैं डिटेल में समझाऊंगा। अगर जिसको लगता है भाई पता है उनको इसके बारे में, मैं वैसे वीडियो बना रहा हूँ, तो आप लोग स्किप कर सकते हो, समझ गए। तो देखिए पांच दो दो हजार तेईस, यहाँ पर मैं जो आपको प्रूफ दिखाता हूँ हर वीडियो में, पांच तारीख मैं स्टेटस का वेरिफिकेशन आपको इसलिए दिखाता हूँ ताकि आपको विश्वास होता रहे कि स्टेटस वेरीफाइड हो रहा है। यहाँ पर पांच तारीख, अभी आगे चीजों पर बात करेंगे। देखो यहाँ पर छह तारीख को वेरीफाइड हुआ है, उसके साथ यहाँ पर छह तारीख को वेरीफाइड हुआ है, सात तारीख को वेरीफाइड हुआ है, उसके बाद देखो यहाँ नौ तारीख को, नौ फरवरी को वेरीफाइड हुआ है और यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से यहाँ पर रिजेक्ट हुआ है, नौ फरवरी को वेरीफाइड हुआ है। उसके बाद यहाँ पर भी देख सकते हो नौ फरवरी को वेरीफाइड हुआ, आपके सामने सब कुछ लाइव प्रूफ है। उसके बाद आज तो ग्यारह है और कल दस फरवरी को यहाँ पर देख सकते हो वेरीफाइड हुआ है। तो इससे एक चीजें क्लियर होती है कि भाई स्टेटस लगातार वेरीफाइड हो रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब टॉपिक पर आते हैं कि भाई जो करेक्शन किए हैं उनका पैसा कब आएगा, जो करेक्शन नहीं किए उनका पैसा कब आएगा। इसको लेकर काफी कंफ्यूजन है। देखो कल मैं कोई वीडियो नहीं डाल पाया था, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कल वाराणसी जाना हुआ था सीट कॉलेज ऑफ फार्मेसी में, जो कि मैकलाड का प्लेसमेंट था, तो उसमें मैं गया था। बहुत सारे लोग मिले भी थे हमसे। तो अगर कल कौन कौन वहां पर प्रेजेंट था सीट कॉलेज ऑफ फार्मेसी में, आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि आप लोग वहां पर गए थे या नहीं गए थे। तो वहां पर मैं बिजी था, इसलिए कल कोई वीडियो नहीं आई। तो देखिए बात आती है करेक्शन बिना करेक्शन की। तो देखो ये जो नोटिस आई थी इसमें बोला गया था कि आपका जो करेक्शन ये होगा, फॉर्म का वेरिफिकेशन होगा सत्रह फरवरी से दस मार्च तक होगा। तो अब पहले क्या था, पहले सब लोग बोले थे, मैं भी बोल रहा था कि करेक्शन वालों जो करेक्शन नहीं किए हैं, जिनका वेरीफाइड हो गया उनका पैसा पहले आएगा और जो करेक्शन किए उनका पैसा बाद में आएगा। लेकिन फंडा क्या हुआ कि गवर्नमेंट जो भी रूल बनाई थी, जो भी डेट रखी थी कि अट्ठाईस दिसंबर, दस जनवरी, फिर छब्बीस जनवरी, किसी भी डेट को पैसा नहीं दी, तो सब डेट वाले एक में मिक्स हो गए। मतलब जो करेक्शन किया हुआ बंदा था और जो बिना करेक्शन किया हुआ बंदा था सब एक में मिल गए। मतलब पैसा आप सबका साथ में आएगा। और थोड़ा सा जो करेक्शन मतलब नहीं किए, जिनका पहले से वेरीफाइड है, तो उनका उनका मतलब पैसा सत्रह फरवरी के बाद से आ सकता है, मतलब सत्रह थोड़ा सा पहले आएगा, मुश्किल से हफ्ते दस दिन पहले आ सकता है। बाकी करेक्शन वालों का हफ्ते दस दिन बाद आ सकता है। मिला जुला के अगर आप लोग कंपैरिजन करोगे तो ये मान के चलो कि दोनों लोग का साथ ही में आएगा। वो वाला खत्म हो गया कि हम करेक्शन नहीं किए थे, हमारा वेरीफाइड है, हमारा पहले आएगा, इनका बाद में आएगा, क्योंकि नोटिस अकॉर्डिंग गवर्नमेंट कोई काम ही नहीं की, सब कुछ गवर्नमेंट और डीडब्ल्यू की लापरवाही है। तो ये चीजें क्लियर हो गई। अब देखो जहां तक बात आती है कि ये स्टेटस वेरिफिकेशन की लास्ट डेट क्या है, क्योंकि मेरे पास काफी सारे छात्र मैसेज करके ये बोल रहे हैं कि सर मैं आज दस तारीख हो गई सर स्टेटस वेरीफाइड नहीं हुआ, सर ग्यारह तारीख हो गई नहीं हुआ, सर एक महीने पहले से ऐसा है कब तक वेरीफाइड होगा।
तो हुआ क्या, देखो स्टेटस वेरीफाई की जो लास्ट डेट है 10 मार्च है, सबको पता होगा, एक बार फिर से समझ लो। 10 मार्च से पहले पहले सभी का स्टेटस वेरीफाइड हो जाएगा। 10 मार्च के बाद किसी का स्टेटस वेरीफाइड नहीं होगा, क्योंकि 10 मार्च तक ये डिसीजन हो जाएगा कि आपका रिजेक्ट कर दिया गया है या वेरीफाइड कर दिया गया है। तो इसमें कोई दो राय ही नहीं है, आपका नवंबर से पेंडिंग पड़ा हो, दिसंबर से पेंडिंग पड़ा हो, 10 मार्च तक आपको वेट ही करना पड़ेगा। ये आपके भी हाथ में नहीं है, डीडब्ल्यू वाले के पास जाके भी नहीं करवा सकते। अगर आप सोच रहे हो कि सर मेरा 2 महीने से पेंडिंग पड़ा, क्या मैं समाज कल्याण विभाग जाऊं और वहां पर बात करूं तो मेरा वेरीफाइड हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है। समाज कल्याण विभाग वाले वो अपने टाइम से ही, अपने मन से ही वेरीफाइड करेंगे, जो उनकी डेट 10 मार्च है। अब आपका कल वेरीफाइड कर दे, परसों वेरीफाइड कर दे, 20 फरवरी को कर दे, 28 फरवरी कर दो, कर दे, पांच पांच मार्च को कर दे, 10 मार्च तक करे, वो डीडब्ल्यू के ऊपर डिपेंड, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते। तो स्टेटस पेंडिंग को लेकर और जो application form, UP board, ICSE board, bank rejected, ये सब करेक्शन किए हो, इसको लेकर आप लोग पैनिक मत होइए। 10 मार्च तक तो बिल्कुल भी आप लोग मत घबराइए, उसके पहले पहले लास्ट फरवरी तक सबका वेरीफाइड हो जाएगा, समझ गए। तो ये सारे आप लोगों के कंफ्यूजन थे, सवाल थे, तो मैंने सोचा वीडियो के माध्यम से बता दिया जाए। और बाकी scholarship की बात की जाए तो बहुत सारे छात्र बोले थे कि सर पैसा क्या आज से आएगा, कल से पैसा आएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जावेद मुस्तफा सर ने भी 7-8 फरवरी को ट्वीट किया था, आप लोगों ने देखा होगा, उन्होंने बोला कि हफ्ते 10 दिन बाद scholarship भेजने की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। अगर हफ्ते 10 दिन जोड़ोगे 7-8 फरवरी से, तब भी 18 तारीख आ जाएगा। और बाकी यूट्यूब पर तमाम लोग पड़े हैं, आप देखोगे, सर्च करोगे यूपी scholarship को लेकर, तो आज इनका पैसा भेजा जाएगा, आज 12 बजे पैसा भेजा जाएगा, कल पैसा भेजा जाएगा, आज 12 बजे बोलेंगे, फिर शाम को बोलेंगे इस वजह से नहीं आएगा, फिर बोलेंगे कल सुबह कि आज इनका पैसा भेजा जाएगा, फिर शाम को बोलेंगे इनका नहीं आया। तो मतलब ऐसे बेवकूफ बनाया जाता है। तमाम लोग आपको मिलेंगे स्टेटस को लेकर, मतलब तमाम आपकी वीडियो मिलेगी जिससे एक निगेटिविटी फैल जाती है बच्चों के अंदर कि भाई सब लोग यूपी scholarship को लेकर गलत ही न्यूज फैलाते हैं। जबकि कुछ लोग ऐसे हैं जो उल्टी सीधी न्यूज देते रहते हैं कि आज आपका वेरीफाइड हो जाएगा, 2 मिनट में रिजेक्ट वाला स्टेटस वेरीफाइड कर दो, आ, आज आपका पैसा आएगा, लाइव प्रूफ देख लो। तो उससे आप लोगों के अंदर ये हो जाता है कि भाई सब लोग गलत बताते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इसीलिए मैं फेस कैम वीडियो आने लगा ताकि आप लोगों को मेरे ऊपर ट्रस्ट हो सके। तो आप लोग विश्वास कर सकते हो इस चैनल पर। अगर आपको यूपी scholarship का ऑथेंटिक update चाहिए सब्सक्राइब कर सकते हो, बाकी वो आपके ऊपर डिपेंड है। तो अब बता देता हूँ कि स्टेटस जो आपका वेरीफाइड हो रहा है उसको चेकआउट कहाँ से करना है। क्लिक करना क्या है, बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम, ये सर्च कर लेना क्रोम ब्राउजर पर और नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आना है यूपी scholarship स्टेटस 2022 थी। ये दो ऑप्शन है, किसी एक पर आप क्लिक कर लीजिएगा। मैं पहले वाले पर क्लिक कर लेता हूँ, ऐड आएगा, ऐड को क्लोज कर देंगे। अब स्क्रॉल डाउन करते हुए आपको नीचे की तरफ आना, जो भी चीजें हैं आर्टिकल के रूप में आप लोग पढ़ सकते हो। Pre matric, post matric, post matric, other than inter, इतने जानकार आप लोग हो, मैंने बार बार बता रखा है। तो यहाँ पर फ्रेश रिन्यूअल जो भी है क्लिक करके अपना आप लोग स्टेटस चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो जो भी लिंक ओपन हो रही है, यहाँ पर आप लोग क्लिक करके अपना स्टेटस कुछ इस प्रकार से चेकआउट कर सकते हो। और आपका भी स्टेटस अगर पेंडिंग है तो चेक करते रहिए, स्टेटस वेरीफाइड हो रहा है। और मैं आपको हर वीडियो में प्रूफ भी दिखा रहा हूँ। एक आपको और न्यूज बता दूं जो कि 8 फरवरी को आया था, पर्टिकुलर इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी। तो इस न्यूज में बोला गया था समाज कल्याण विभाग अयोध्या की तरफ से ये update आई थी, हालांकि अयोध्या के लिए नहीं है, पूरे यूपी के लिए है।
तो इसमें बोला गया था कि जो भी छात्र काउंसलिंग से एडमिशन कराए हैं और गलती से उन्होंने काउंसलिंग वाले ऑप्शन में अपना काउंसलिंग नंबर रैंक न डाल के वहां पर नो सेलेक्ट कर दिया है या काउंसलिंग डिटेल गलत फिल कर दिया है, तो कॉलेज में वे अपने काउंसलिंग की डिटेल जो डॉक्यूमेंट है उसको जमा करके समाज कल्याण ऑफिस जमा करवा दे ताकि उनका स्टेटस हम लोग वेरीफाइड कर सके, नहीं तो आपका स्टेटस रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो भाई जो जो काउंसलिंग से एडमिशन कराए हो और आपको आपके स्टेटस में काउंसलिंग वाली प्रॉब्लम आ रही है, बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो बोल रहे थे कि सर मैं काउंसलिंग से हूँ फिर भी मेरे में काउंसलिंग की डिटेल गलत क्यों दिखा रहा है, तो इसके लिए जो भी काउंसलिंग कराए तो उसका जो आपके पास प्रूफ होगा, जो रैंक आई थी वो सब वो सब अभी भी आपके पास समय है, जाके अपने कॉलेज में या समाज कल्याण विभाग अपने जिले के ऑफिस में दे दो, वो जमा कर दो, क्योंकि वो लोग अब आपका स्टेटस का वेरिफिकेशन लास्ट स्टेज चल रहा है। अगर आप नहीं दोगे तो आपका वो रिजेक्ट कर देंगे, वो ये मान लेंगे कि आपने डायरेक्ट एडमिशन लिया था, तो डायरेक्ट एडमिशन वालों का पैसा आने वाला है नहीं, तो इस वजह से आपका रिजेक्ट कर देंगे। तो आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा और जो भी छात्र ऐसे हैं जाके अपने समाज कल्याण विभाग में बात करके डॉक्यूमेंट जमा कर दीजिए, समझ गए। बाकी आगे कोई और update आती है तो आपको वीडियो के माध्यम से मैं बता दूंगा, उसकी टेंशन मत लीजिए। तब तक के लिए bye bye, take care. Channel पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।